सब्सक्राइब कीजिए डिजी कोउशिक चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए सबसे पहले लेटेस्ट टेग्नोलोजी वीडियोज टेक्टिक लिए सबसे बड़ा प्रप्लम यह है कौनसा फाइल आपका फोन के लिए है ताकि आप गलत फाइल को ना इंस्टल करें तो यह वीडियो से कैसे एक्सपोस फ्योंवा को एंस्टल करेंगे सिफ उसी के बारे में नहीं है बड़ जो में कॉनसा फाइल आपका फोन के लिए है आपका फोन में जो एंड़र्ड वर्शन है और जो रॉम आ यह यानु बास यहानी मी में वाय Conc何 के साथ गौनसा इंपक आपको धान मरक ना है क्योंकि आप यह जान लीजिए ऐसा कभी भी नहीं होगा जो कि मैं आपको जो exposed framework का फाइल एक बाद दे दूंगा यह device के लिए यह फाइल है यह device के लिए यह फाइल है तो वो स्रेफ कुछी दिनों के लिए काम करने वाला है लेकिन आगे जब आपका फोन में Android वर्शन का अपडेट कर लेंगे तो Android system अपडेट के बाद वो फाइल और काम नहीं करेगा तो इसलिए आप जब कोई advanced users की तरह exposed framework का का फाइल को इंस्टल करना चाहते है तो आपको यह भी जानना जरूरी है आप कैसे राइट exposed framework का फाइल को डाउंलोड करें जो कि आपका फोन में current Android वर्शन और निवाई रॉम के साथ काम करेगा आधरवाइस आपको कभी भी exposed framework को successfully installing नहीं कर पाएंगे आपको basically पहले concept समझना आ है तो बाकी सब कुछ automatically easy हो जाएगा तो नमस्ते दोस्तो मैं हमको कोई शिक्तों चालिए वीडियो शुरू करते है प्री रिक्वार्मेंट्स तो दोस्तों exposed framework को install करने के लिए प्री रिक्वार्मेंट्स है आपका फोन में bootloader unlocked होना चाहिए TWRP custom recovery या तो आधर्स कोई भी custom recovery इंस्ट्राल होना चाहिए प्लास फोन को rooted होना चाहिए क्योंकि मैं इस वीडियो में आपको super issue root का भर्षन दिखाऊंगा exposed framework का magic भर्षन के लिए अलग भर्षन होता है साउमी का फोन में bootloader unlock TWRP custom recovery installation and super issue root कैसे करना है यह सब के बारे में मैं already step by step guide में details के साथ वीडियो बना चुका हूँ आपको यह वीडियो का description में सारे के सारे useful वीडियो का link मिल जायागा आप उहां से वह सब वीडियो देख सकते है download and install right exposed framework file for your phone आप main point आप यहाँ पे आपको right exposed framework का file को install करने के लिए कुछ important things आपको ध्याम रखना है तो सबसे पहले आप आप अगर एक exposed framework का file को देखेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते है यह exposed framework का एक file है exposed v86 stk21 arm64 meewa edition by solarwage 2016-07-010.zip दोस्तो इस तरह का कुछ नाम होता है exposed framework का file का तो यहाँ पे file name का अंदर भी बहुत सारे matter रहता है यह file में exposed mean framework का नाम है exposed framework then v86 mean exposed framework का version है उसके बाद stk21 means android software development kit API level name जो की बहुत ही important चीज है और उसके बाद arm64 mean यह आपका phone में CPU यानि processor architecture का जो details है और operating system का bit rate है उसका उपर भी डिबन करता है जो की आपका phone में 32 bit ways या 64 bit का ways है और last में यहाँ पे MIUI edition लिखा है यानि MIUI ROM के लिए यह compatible होगा और यह developer name है और यह नाम मा last update का date है ओके, so यहाँ पे में ली 5 चीज का उपर डिबेंड करके exposed framework का file name होता है और उसी सबसे अलग-अलग ROM के लिए, अलग-अलग phone के लिए और अलग-अलग Android version के लिए काम करता है exposed framework version, plus CPU architecture and Android OS bitrate, 32 or 64 bit OS plus Android development kit API level name, plus MIUI जायसा custom ROM है तो यह भी देखना है, MIUI जायसा custom skin के लिए exposed framework का file modified है या नहीं MIUI ROM के लिए MIUI edition या तो MIUI लिखा रायगा आप दोस्तों मैं आपको एक एक चीज को सेफ़रेट डिटेल्स के साथ बोल सकता हूँ लेकिन थोड़ा सा simplicity के लिए ज्यादा complicated ना करते हुए यहाँ से आप स्रेप तीन चीज को धान में रखिए जो कि नामबर वान MIUI edition, यानी compatible for MIUI ROM आपको वीडियो का description में भी only MIUI ROM के साथ compatible Xbox framework का ही downloading मिलेगा यह तो सभी के लिए common चीज है आप नमबर टू ARM version selection यह depend करेगा आपका फोन में जो CPU या प्रोसेसर का जो architecture का details प्लास जो Android version है उसका bit rate क्या है 32 bit या तो 64 bit का OS है यह दोनों मेंशे हम लोग Android version को यह धन में रखेंगे CPU architecture का है उसका confirmation अटोमेटिकली आपने आप आप आजाएगा दोस्तो पहले आपको बता दू कौनसा Android version 32 bit का OS है और कौनसा Android version 64 bit का OS है तो दोस्तों आपका आपका फोन में Android लोलीपप 5.0 यानि Android मास्च मेलो 6.0 से लेकर जो भी Android version है वो झिक्षरण दू का OS है और बिलोँ Android मास्च मेलो यानि Android लॉलीपप और लॉलीपप का नीचे जो भी Android version है वो 32 bit का OS है तो आगर आपका फोन में Android version है Android Marshmallow या Android Nougat तो खो 64 bit का OS है यानि आपका फ्रोसेसर भी 64-bit OS को सपोर्ट करता है तो आपको ARM64 का फाइल को डाउनलोड करना है और अगर आपका फोन में Android वर्शन Android मास्पेलो का नीचे है यानि Android लॉलिपप और उसका नीचे जो भी Android वर्शन है तो वो 32-bit का OS है यानि आपको ARM फाइल को डाउनलोड करना है तो OS का bit rate जैसा है 32-bit या तो 64-bit उसको धान में रखिएगा CPU architecture का डीटेल्स आटमेटिकली आ जाएगा नमबर 3 HDK API level को धान में रखना है अब दोस्तों HDK API level यह रिपन करता है Android वर्शन का उपर राइट HDK API level को आपको चूज करना बड़ेगा आपका फोन में करेंट Android वर्शन का विश्चिस पर नमबर 1 अगर आपका फोन अभी Android 7.1 और अभोब में है तो आपको exposed framework के लिए HDK 25 API का फाइल को डाउनलोड करना है नमबर 2 अगर आपका फोन अभी Android Nougat 7.0 में है तापको exposed framework के लिए HDK 24 API का फाइल को डाउनलोड करना है नमबर 3 अगर आपका फोन में Android Maslow 6.0 और अभोब में है तापको HDK 23 API का फाइल को डाउनलोड करना है अगर आपका फोन अभी Android Lollipop 5.1.1 और अभूम में है तापको SDK 22 API का फाइल को डाउनलोड करना है अगर आपका फोन में Android Lollipop 5.0 में है तापको SDK 21 API का फाइल को डाउनलोड करना है और Android Oreo 8.0 के लिए SDK API लेवल है 26 हलाकि Android Oreo 8.0 के लिए अभी तक Xbox framework डेवलाप नहीं हुआ है इन फ्यूचर में वीडियो डेस्क्रिप्शन में अपडेट कर दूँगा So finally as the example में Redmi Note 4 है और Android version Android 7.0 जो कि एक 64-bit का वेस है तो processor भी 64-bit का वेस को सपोर्ट करता है और SDK API लेवल का हिसाब से Android 7.0 मतलब SDK 24 API होगा And MIUI 9 ROM है तो obviously MIUI Edition होगा तो मैं यहाँ पे मेरा Redmi Note 4 के लिए ARM64 का SDK 24 API का फाइल को डाउनलोड करूँगा जो कि MIUI Edition के लिए है अगर माल लीजी आपके बास Redmi 4 है तो Redmi 4 में Android version है Android Nougat 7.1 और यह भी एक 64-bit का iOS है और प्रोसेसर भी 64-bit OS को सपोर्ट करता है But SDK API लेवल का हिसाब से Android 7.1 मतलब SDK 25 API है तो आप Redmi 4 के लिए ARM64 का SDK 25 API का फाइल को डाउनलोड कीजिए मैं सुरू से 1K करके जैसा जैसा बताया था उसके साथ आप calculation कर लीजिए तो देखिए मेरा example के साथ सारे के सारे rules मैच हो जायागा Okay, so hope that now the concept is clear आप कैसे write exposed framework का फाइल को डाउनलोड करेंगे पर्टिकुलर आपका phone के लिए और अभी अगर आपका phone में Android version चेंज हो जायागा तो जैसे जैसे अपग्रेड होगा Android version उसे हिसाब से आप SDK version को धान में रखके आप फाइल को डाउनलोड कीजिएगा जैसे कि मैं SDK API level and ARM version यानि Android OS का bitrate 32 bit या तो 64 bit का OS के लिए instruction बताया हूँ अब दोस्तो आप आपका phone के लिए write exposed framework का फाइल को डाउनलोड कर लिजिए उसके बाद exposed installer app को डाउनलोड कर लिजिए जो कि सबी device के लिए सेम है तो अभी सारे के सारे files को phone का internal memory में रख दीजिए exposed framework installation ओके तो दोस्तो फाइनली अभी exposed framework को इंस्टल करने के लिए आपको सबसे पहले phone का power button and volume up button दोनों के एक साथ प्रेस करके रखिए तो TWP custom recovery mode open हो जाएगा मैं आपको recommend करूँगा आप हमीसे current ROM का एक nanodroid backup बना लिजिए ताकि by any chance कुछ problem हो जाएगा तो आप easily restore point से आपका current ROM में back आ सकते है ओके तो अभी ही आपका install option में click कीजिए और यहाँ से exposed framework का file को select कीजिए यहाँ से swipe to install option में swipe का दीजिए उसके बाद यहाँ पे reboot option पे click कीजिए और यहाँ पे do not install option पे click कीजिए तो आभी आपका phone reboot हो जाएगा note that exposed framework को install करने के बाद maybe fast reboot होने में कभी कभी 10-15 minutes तक time लग जाता है maybe automatically अपने आप एक दो बर reboot भी हो सकता है so don't be panic just wait for fast reboot तो दोस्ता अभी finally exposed framework install हो चुका है और आभी आपको exposed installer app का apk file को install कर लेना है जो आपना पहले ही already download करके रखा है makes your unknown sources enabled उसके बाद दोस्तों यह application को open करने के बाद आपको सबसे पहले pop-up से root permission कुछा जाएगा और दोस्ता अभी आप यह सब modules को download करके use कर सकते है but note that always आपका phone में Android version के साथ जो जो modules compatible है उसी सबसे exposed module को install कीजिएगा तो दोस्तों यही था video hope that आपको concept समझ में आया है जो कि आपको कैसे exposed framework का right file को download करना है and कैसे उसको successfully install करना है so please आप video को like and share कीजिएगा और आप चाहे तो मेरा चैनल को subscribe भी कर सकते है so once again this is Koshi here and see you in the next one thank you guys thanks a lot for watching bye